Hello everyone, कैसे हैं आप लोग, 2-minute series के revision module में आपका स्वागत है, तो आज हम discuss करेंगे जम्मो एन कश्मीर के recently जो conduct की गई delimitation commission के बारे में, तो ये लगभग जून 2021 की बात है, एकदम latest news है यहाँ पे, जहां delimitation exercise जो है जम्मो एन कश्मीर में start हो चुकी है, तो अगर आप देखेंगे कि 2019 जो है लगभग ऑगस्ट के महीने में जब article 370 हटा दने के बाद जम्मो एन कश्मीर जो एक state था, उसको दो अलग-अलग union territory जम्मो एन कश्मीर और लदाक में तोड़ दिया गया था, तो उससे पहले जो है जम्मो कश्मीर 2018 से जो है center के rule के अंदर जो है यहाँ पर govern हो रही थी, तो देखें यहाँ पर delimitation यह एक ऐसी process है, जहाँ पर अलग-अलग जो territorial constituencies है, चाहे वो assembly के लिए हो या फिर लोगसभा seat के लिए उसको फिर से redraw की जाती है, एक legislative body as per election commission, तो देखें इसको इस तरीक constitutional constituencies थी यहाँ पर, तो इसके हिसाब से यहाँ पर election conduct होती थी, अभी यहाँ पर हर time के बाद क्या हो जाता है कि एक particular point में, एक particular यहाँ पर party या फिर जो political party की दबदबा हो जाती है, और इस party यह इस जगह पर compulsory जित्ती ही जित्ती है, तो यहाँ पर क्या हो जाता है कि यह territorial constituencies constituencies को redraw की जाती है, अलग-अलग, दो से तीन constituencies को यहाँ पर merge करके या फिर अलग-अलग तरीके से, इनकी size या फिर जगह को change कर दिया जाता है, ताकि जो democracy के लिए यहाँ पर सही बात हो, तो delimitation यह exercise जिसके through conduct किया जाता है, एक independent high power panel होती है, जिसका नाम होती है, delimitation commission, औ delimitation commission के जो order होती है, यह कहीं पर भी किसी court में question नहीं किया जा सकता है, तो यहाँ पर देखें कि यह exercise जो की जाती है, हर जो census के बाद on the basis of population के हिसाब से जो है यह conduct होती है, तो constitution में delimitation के लिए भी प्रावधान है, article 82 में हिसाब से जो है parliament, हर जो census के बाद delimitation जो है, उसको conduct करती है, और state में अगर देखा जाए, article 170 में, states में हर census के बाद जो है, जो parliament के थूँ यहाँ पर, territorial constituencies में delimitation जो है exercise की जाती है, तो देखें यहाँ पर union government, जो है delimitation commission हर एक act के थूँ इंप्लिमेंट की जाती है, और अगर बात करेंगे, पहली delimitation exercise इसको जो गरिट की तो एक act pass करना होता है, उसके बाद president उसको carry forward करता है, तो अभी तक जो है, चार बार delimitation commission setup किया जा चुका है, 1952, 1963, 1973 और 2002 में, और यह हर बार जो है, एक act के थूँ इसको carried out की गई थी, 1952, 62, 72 और 2002 के हिसाब से, तो delimitation commission के अगर composition के बारे में देखेंगे, यह delimitation commission यह appoint की जाती है, president of India के द्वारा और इसको collaboration किया जाता है, election commission of India के थूँ, तो यहाँ पर यह delimitation commission जो है, यह consist कैसे होती है, यहाँ पर retired supreme court के judge बढ़ते हैं, chief election commissioner होते हैं, और जिस state में की जाती है, यहाँ पर उस state के, जो है, election commissioners भी मौजूद होते हैं, तो जमुएन कर्ष्वी मे इससे पहले जो election, जो delimitation commission कंड़ किया जाता था, तो लोग सभा में जब किया जाता था, तो यहाँ पर इंडिया की government के द्वारा की जाती थी, लेकिन अगर देखा जा इससे पहले जमुएन कश्मीर में, because उनलों की खुद की constitution थी, तो assembly के लिए यहाँ पर अगर delimitation करना ह होगा और यह वीडियो अगर आप लोगो आचा लगे इसको प्लीज लाइक कीजिए, सबस्क्राइब कीजिए इसको शेर करेजिए, तो आज के लिए बस इतना ही, देखते हैं, स्टेडियो आइस टेकर, थेंक्यू, एन जय हिंद,